Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम परवल की मिठाई बनाएंगे एकदम हलवाई स्टाइल। तो परवल की मिठाई बनाने के लिए मैंने लिया है परवल। परवल की जब भी मिठाई आप बना रहे हो तो परवल फ्रेश इस्तेमाल करें। तो लंबे साइज़ के परवल मैंने लिए हैं। सबसे पहले इन परवल को छील लेंगे और इसका बीज निकाल लेंगे। तो नाइफ से हम इसके किनारों को हल्का हल्का कट करेंगे दोनों तरफ से, और बीच से एक कट लगा करके जो इसके बीज होते हैं इसको निकाल लेंगे। परवल की इस मिठाई को मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, किसी भी कलर का इस्तेमाल नहीं किया है और एकदम मार्केट वाली हलवाई स्टाइल परवल की मिठाई बनी है। तो परवल के बीज बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें कि परवल का बीज निकालते समय परवल फटना नहीं चाहिए। तो इस तरह से देखिए मैंने बीज निकाल लिए हैं और देखिए परवल बिल्कुल भी खोखला हो गया है अंदर से। इसी तरह से सारे परवल के बीज निकाल करके अलग कर लिए हैं। अब इन परवल को हम बॉयल करेंगे। तो पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। पानी अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी 1/4 चम्मच बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा डालने का मतलब यह है कि जब हम इसमें परवल को बॉयल करेंगे तो परवल का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। परवल को ज़्यादा टाइम बॉयल भी नहीं करना है, बस 3 से 4 मिनट बॉयल करना है। हल्के से सॉफ्ट हो जाने चाहिए। तो आप चाहे तो ढक करके भी बॉयल कर सकते हैं। तो जब तक अच्छे से उबाल आ जाता है तब तक हम परवल को ढक देंगे। तो पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसका हम ढक्कन हटा देंगे और 3 से 4 मिनट के लिए बॉयल करेंगे परवल को। इस तरह से उलट पलट देंगे जिससे कि परवल का जो कलर है वो ग्रीन कलर वो अच्छे से आ जाए। तो लगभग 4 मिनट हो गए हैं बॉयल होते हुए परवल को। अभी मैं आपको एक परवल उठा के दिखा रही हूँ। देखिए परवल का कलर बहुत ही अच्छा आया है। तो इसी टाइम पे मैं परवल को पानी से अलग कर दूँगी और किसी भी छन्नी में रखें जिससे कि अगर परवल में थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा पानी हो तो वह छन कर निकल जाए। तो जब तक परवल का पानी छन कर निकलेगा तब तक हम लेंगे दूसरा कढ़ाई या कोई भी पैन ले लेंगे जिसमें हम चाशनी बना लें। तो मैंने 1 कप भर कर के लिया है चीनी और 0.75 कप के लगभग मैंने लिया है पानी। तो पानी और चीनी को रख देंगे चूल्हे पर और इसका चाशनी बनाएंगे। चाशनी हमें कोई भी 1 तार की या 2 तार की नहीं बनानी है। बस चाशनी बनाने के लिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाना चाहिए और हल्की सी चिपचिपी चाशनी होनी चाहिए। तो लगभग 3 से 4 मिनट तक मैंने पानी और चीनी को बॉयल किया है। तो हल्की सी चाशनी चिपचिपी हो गई है। हम चूल्हे का फ्लेम लो कर देंगे और एक एक परवल को चाशनी में डाल करके अच्छे से पकने देंगे। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर परवल को हम अच्छे से पकाएंगे। तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छी सी गाढ़ी एक तार की चाशनी बन जाती है।
तो परवल देखिए ट्रांसपेरेंट से दिखने लगे हैं, मतलब कि परवल पक चुके हैं, क्योंकि 10 से 12 मिनट तक मैंने परवल को पकाया है और चाशनी भी गाढ़ी चिपचिपी हो गई है। तो अभी हम इस परवल को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद चाशनी से एक तार की चाशनी बननी चाहिए, तो ही परफेक्ट मिठास होगी परवल की मिठाई की। तो अभी हम इसको ठंडा होने देंगे। तो जब तक परवल ठंडा हो रहा है तब तक हम परवल की मिठाई के लिए फीलिंग्स रेडी कर लेते हैं। तो मैंने लिया है एक गिलास दूध। अगर आप चाहें तो केवल मावे से इसकी फीलिंग्स बना सकते हैं, लेकिन अभी मैं नारियल के चूरे से बना रही हूँ। तो मैंने 1 कप दूध लिया है। दूध को गर्म होने देंगे और जिस कप से दूध लिया है उसी कप से मैं लूँगी 1 कप नारियल का चूरा और आधा कप लेंगे इसमें हम मिठास के लिए चीनी। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इस तरह से हम इसको पकाएंगे। लगभग 5 से 6 मिनट में परवल की फीलिंग्स बनकर रेडी हो जाएगी और परवल भी ठंडे हो जाएंगे। तो बहुत ही इजी तरीके से यह मिठाई भी रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से देखिए मैंने रेडी कर लिया है फीलिंग्स को। अभी मिक्स गीला लग रहा है, ठंडा होने के बाद और भी थोड़ा सा सख्त हो जाएगा। तो इसको ठंडा होने देंगे और परवल को हम चेक कर लेते हैं। तो परवल ठंडा हो गया है। पहले मैं इसकी चाशनी चेक करती हूँ। तो देखिए एक तार की चाशनी बन रही है, बिल्कुल परफेक्ट चाशनी रेडी है और बहुत ही परफेक्ट परवल भी ठंडा हो गया है और रेडी है फीलिंग्स भरने के लिए। तो इस तरह से चाशनी को निथारते हुए हम परवल को एक प्लेट में रखेंगे। तो परवल भी रेडी है और फीलिंग्स दोनों रेडी हो गए हैं। तो अभी हम परवल को एक एक करके उठाएंगे और इसमें फीलिंग्स फील करेंगे। क्योंकि मैंने फीलिंग्स को डेसिकेटेड नारियल से बनाया है, इसलिए मैंने इलायची पाउडर को स्किप किया है। क्योंकि जब डेसिकेटेड नारियल का फ्लेवर पहले से है तो मैंने इसमें इलायची पाउडर को स्किप कर दिया। अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बहुत ही डिलीशियस परवल की मिठाई बनकर हो गई है रेडी। इसी तरह से सारे परवल में हम फीलिंग्स को फील कर लेंगे। तो देखिए देखने में लग रही है ना बिल्कुल भी मार्केट वाली मिठाई। तो चलिए इसी तरह से सारे परवल को हम फील कर लेते हैं। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ recipe Pitara channel को सब्सक्राइब करें। और अगर यह वीडियो आप सबको पसंद आया हो तो अपने फैमिली मेम्बर्स, अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो लीजिए फटाफट से सारी मिठाइयों की फिलिंग्स मैंने कर ली है रेडी। इन मिठाइयों की गार्निशिंग के लिए मैंने कटे हुए बादाम की कतरन ली है। अगर आप चाहे तो सिल्वर वर्क ले सकते हैं या तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो लीजिए बहुत ही डिलीशियस मार्केट स्टाइल परवल की मिठाई बनकर रेडी है। तो बहुत ही सॉफ्ट मिठाई है, मैं इसे कट करके दिखा रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छे से कट हो रही है। तो आप भी इस मिठाई को बनाइए, खाइए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।